नन्ही निश्वा हस्पताल के बिस्तर पर दम तोड़ गई इन्न लिल्लाहे वा इन्ना इलैही राजियून डेड माह में कसूर शहर में चार बच्चे जिनसी ज्यात्ती का निशाना बनने के बाद कतल इन्न लिल्लाहे वा इन्ना इलैही राजियून वडेरों की सरजमीन लाड़काना में कुटे के काटने की वैक्सीन ना मिलने पर मीरहसन अपनी जान मा की गोद में फरिष्टा अजल के हमाले करता है ना जमीन फटती है ना अस्मान लरसता है ख़दा की बनाई जमीन पर ख़दा की मखलू को बेदर्धी से मारा गया इनसानियत दम तोड गए बलाओ। जिनाद को कि वो फतेहा ले बलाओ هश्रात को कि वो जनाजा पड़े कोई जिहादी कोई सिपाही सुने खरीबों की ये दुहाई कि फूल शाखों से ज़ड गए है जिहे था जीना वो मर गए है जिहें था जीना गुमर गए एक बात कहूं सद्रे आली वकार मारेंगे तो नहीं हम वो कुफा मिजाज लोग हैं जो एक हुसेन की शहादत के बाद दूसरे हुसेन का इंतिजार करते हैं एक और बात कहूं सद्रे आली वकार सुन पाएंगे होसला रखते हैं फलस्तीनी अब्दुर्रह्मान जब इसराईली बरबरियत का शिकार होकर अपनी आखरी सासे ले रहा था तो उसने कहा था मैं अपने खुदा को जाकर सब बताऊंगा एक और बात भी कहूं सद्रे आली वकार इलान कुर्दी की वो नन्ही लाश जाने कितने ही घंटे तुर्की के साहिल पर तैरती रही लेकिन चश्मे फलक नमनाक न हुई अफलाक का दिल खटा ना ही सुरज ठंडा हुआ ना पहाड रूई बनकर उड़ने लगे कि कमसिन फूल से बच्चे लहद की गोद में सोकर घरों में घूमते सायों के पैकर छोड़ जाते हैं चलें सद्रे आली वकार आजिए नया सुदा करते हैं आएं फूल से उसकी खुश्बू खरीद कर बुल्बुल के नगमों के इवज बेच दें आएं जल्म से जल्म खरीद कर उसे इनसानियत खमा दें आएं मेरे साथ वक्त कम है ये नहों कि ये सब ननी कलियां जल कर खाकसर हो जाएं ये नहों कि जमीन कदमों के नीचे से अपना दामन समेट ले कि सियाहरात वो सूरज उभरने वाला है जो इंकलाब का पर्चम फिजा में खोलेगा जमीन हशर उठाएगी जालिमों के खिलाफ ये खून चुक नहीं रहेगा ये खून बोलेगा कि ये खून चुक नहीं रहेगा ये खून बोलेगा समायतों का शुक्रिया ना ये उस्वाईया होती सद्रे आली बखार मैं वगत की राप पर कड़ा हूँ हर तरफ तारीखी आहें और सिस्कियां कई कोई पच्चास सहब चुका है कई कोई माँ कई कोई आच साना बच्ची अपनी इस्थ महफूस करने के लिए धर्धर की टोकरे काती जा रही है कई कोई मौलेच अपनी सनदे सारे बाजार चला रहा है तो कई मैंने कराची के शाराओं पे घुन्ड़ादी कर राच देखा तो कई मैंने उस आजीम दर्शगाए में शाइजोने वाले बच्चों की माँ को तिल तिल मरते देखा जो आज भी मुतजर है कि मेरा बच्चा आएगा मेरा बच्चा आएगा उनकी सिसक्ती बलती रूप मुझसे सवाल करती है कि यही है वो मुझसे किजिन से बद्रवानी और रिश्चा खुनी की बूँ आती है कि यही है वो गुच्चंट जो बूल के ले से पहले मुर्चा जाते है कि यही वो इमादार किजिन के इमाद सर्फ चिहं तक उपर पिक जाती है अरे कुछ तो कहिए कि जुम की रुद में कुछ न कहना भी जुम होता है जुम तो जुम है लेकिन जुम सेना भी जुम होता है सद्रे आली बकार जब मैंने वतन अजीज में नजर दोड़ाई तो मुझे शाराओं पर रिज़ते नफस नीला मुई दिखाई दी जब मेरी नजर लस्पेला में पड़ी जहां 27 मसाफरों समयत बस जलता रहा लोग मरते रहे उनकी हटिया जलते रहे लहू जलता रहा नाल इंतजामिया देखता रहा तलखियत को मदे नजर रखते हुए शाही जहनों के मालिक अपनी हलक को जदो को करते हुए फरमाते हैं के भूल शाहों से जड़ गए हैं जिन्हें धाचीना वो मर गए हैं सद्रे लिवकार मौजूदा दुश्मन यानि के वक्त आज की अजीम हस्दी खुद को मानने वालों को अपने पैरों तले रौंट कर फरमाता है के इतना मगरूर नदौलत पे हो फिर उन्न बन वक्त ने कितने खुदाओं का भरम तोड़ दिया जिवकार पुराना दौर ना नेट ना मीडिया ना टीवी ऐसे पसमादा दौर में अजीम शख्सियतों का इंतखाब हुआ इकबाल गाइद जिन्होंने जाने वक्त की मुल्क को सराहा जिवकार मुल्क को सराहा मगर सवाल जनम लेता है अफसोस से कि आज तो नेट है टीवी है मुबाइल है किताबे है को दुखाने है आज के नौजवान को मुहम्मद बिन कस्म होना चाहिए आज के नौजवान को जाबर बिनायान होना चाहिए आज के नौजवान को टीबू सुल्तान होना चाहिए आज के नौजवान को मौम्मद बिन गासिम होना चाहिए आज के नौजवान को इकबाल और आज के नौजवान को काइद होना चाहिए आज के नौजवान को इमाम मगर अफसोस से कहना पड़ता है जिवकार कि आज की नसल कहती है बस दर्वान होना चाहिए हादस्ते एतियात में खंजर है क्या करे दुश्मन हमारी जात के अंदर है क्या करे आलिय वकार आज पाकिस्तान तहशत गर्दी का शिकार है आखिर क्या करे इस वतन की असमत तार तार है आखिर क्या करे शोहदाए के माए अपने नौजवान बेटे के लाश की खबर सुनकर सदमे से दीवाना और लाचार है आखिर क्या करे लाशों पे लाशे जनाजों पे जनाजे के अनबार है आखिर क्या करे गरीब के मुझ से निवाला चीनने वाले बदुनवान हराम खौर और खड़दार है आखर क्या करे जल्म जल्म करने पर और मजलूम जल्म सहने पर तयार है आखर क्या करे जिवकार इन सबसे भी बढ़ कर माशरे की एक और तस्वीर कि जिसमें गुंगरू पहन कर तवाइफ खाने में चंचंचं की आवाज और हवस परस्तों से मर गई वो हवा की तेरा साला बेटी बाप के कहने और मजबूर करने से मर गई वो मासूम बहन अपना जिसम बेच बेच कर गहरत से आरी बाई के खुआशात को पूरा करने से मर गई मेरे तकरीर का मौजू है इसे भी मारो उसे भी मारो जो बच गया है उसे भी मारो सद्राली वकार आज पाकिस्तान ये कह रहा है मैं सुन रही हूँ और आप सब को सुनाना चाहती हूँ के 27 रमसान मुबारा जुम्मे के दिन शौदा के साए में बनने वाला ये पाकिस्तान आज सोच रहा है कि एक वक्ता एक वक्ता ये सरफ्रोश इसलाम मुझे बनाने के लिए अपने तन अपने मन और अपने दन सब कुछ कुर्बान कर दिये लाको माओं ने अपनी जवान बेटों की जानों की कुर्बान या दी सैंक्रों बेहनों ने अपने नौजवान बाईयों की जानों के नजराने फेश किये सद्रे अलिवकार आज मेरा और आपका पाकिस्तान कलमा तैबा की जागीर सुरह रहमान की तफसीर काईदोर अकबाल की खुआबों की ताबिर उम्मति मुस्रिमा की तगदिर आज पकार पकार कर क्या के रिए हैं जहारे जहार स्याह अंदेरे मेरी ही जाने बढ़ रहे हैं और इन अंदेरों में रक्स करते हुए दरिंदे जिनके हाथों और आंकों से खुन इन साट टबक रहा है मैं उन्ही लिटेरों में गर चुका हूँ हूँ मेरी ही जाने बढ़े हैं सद्रारि वकार क्या हमने एक आज़ाद फुद मुष्टार रियास्त अस्यारी। कि उड़ाइगार जिकर के इन EPA। जालिम अभी शाहिद चॉर और अशर्फश खोर कौः चांए। ये चोग चौरा है ये शारा है इसने तामिर के कि एन पर आवाम सिसा करुआ है कि अला को जाना का नजराना इसलिए पेश गया कि उनका लाहर राएगा चला चाला कि इस जमीन पर अनाच इसलिए उगला कि गरीबों के मुझे उनका निवाला चीनले ये आफिस टाइमिंग है और काम हमारा बड़ा ज्यादा होता है पिर मंडे को काफी आफिशल हमारी इंगेजमेंट्स होती हैं अगर साइकिन टाइम इस तरह की यवन तो तो पिर हम मैं बड़ा इंजॉय करता हूँ पुलिटिकल इस तरह के डिबेटर्स को देखे यूद को देखे अपने यूद को द आउ इसा अज यूद एक्टिविस्स सिंस स्टूडन लाइफ पाकिस्तान की बड़े बड़े यूद कांफरेंसे में रहा हूं इंटरनेशनल मैंने कई एक डेलिगेशन के सारा हूं पाकिस्तान को मैंने रिप्रेजेंट किया है तो आई रिएली नजॉइड इट मुझे ख बढ़ रहे हैं मैडम खुर्शीद बरूचा ने भी जिकर किया कि जेंडर बैलंस होनी चाहिए यकीन होनी चाहिए और अपने साथ साथ हमारी जो खवातीन हैं हमारी बैने हैं उनको भी जो अपर्चुनिटीज हैं उसमें आप हमेशा शामिल रखें और मुझे इस बात की खुशी है जितने डिबेटर थे के इससे पहले जिन्होंने इंगलिश में स्पीचिस कियें या पिर अब अर्दू में साहिल अग्यानी के नजम साहिर मेरा बड़ा पसंदीदा शायर है जल्म तो जल्म है बढ़ता है तो बिट जाता है अब किसी हम सर्वका फुट रहे हैं इसको बढ़ा रहे हैं और इन्शालMore बuçस्तान गवर्मिंट हमारा एक हमने एक अब जो डिटा हम क्लेक्ट कर रहे हैं पाकिस्तान में जतने भी तालीम एदारे हैं बड़े उस्मारे बलुट जल्बा जहां जहां पे हैं घुटा में पहरे हैं हम डिटा क्लेक्र आप एकि क अपरचुनिटीज क्रियेट कर रहे हैं उनी शोबों में जाब्स क्रियेट कर रहे हैं अब भी हमने आपकी जो यूथ पालिसी है अपरिल 2010 के बाद ये सबजेक्ट सूबों को डिवाल्व हो गई थी लेकिन पालिसी आज तक्रीबार आठ नो साल बाद भी नहीं बन सकी हमने उसको फाइनल किया है लास्ट ट्विंटीएट ट्विंटी सेकंड सब्को जो है लावर में हमारी मीटिंग हुई इंशालला हम उसको टेबल कर रहे हैं इसके लावा जो हमारी यूथ है चेहजार इंटर्शिप इस बजट में अपने नौजवानों के लिए हमने रखे हैं और इसके लावा जो स्कॉलर्शिप्स हैं डिफरंट कंट्रीज के अम्बेसेडर्स के साथ सीम साब खुद जो है कही एक हमारी मीटिंग्स हुई हैं मैं कुछ एक का खुद इस्सा रहा हूँ वहाँ पर आपके लिए आपरचुनिटीज करें यूथ डिवलपिंट पालिसी यूड डिवलपिंट प्रोग्राम यह हमारे मौजुदा बजट का हिस्सा है और हम आप सब के लिए बरुश्टां के तमाम डिस्टिक एड़कॉर्टर्स में स्पोर्स सिटीज बनाने जा रहे हैं जहां पर स्पोर्स कंप्लेक्स होंगे यूथ के लिए जहां पर खवातिन इंडस्टिय है इसमें जो हमारे माइस मिंडल जो हमारे वसायल है उनको मार्किट किया जाए इंटरनेशनल इनवेस्टर कान्फरेंस करने हम जा रहे हैं ताकि यहां पर एकनॉमिक डिवलिप्मेंट बड़े एकनॉमिक एक्टिविटिज बड़े उसके साथ साथ ग्रोध बड़े और मार्कीट में मार्कीट में मेश्यत का प्याद थेजी से गूमना शुरू हो और पिर हाप के लिए जाब्स आपरचुनिटीज पैदा हों क्योंकि सबसे बड़ा इशू नौजवानों के लिए हमारे हाँ वो जाब्स का है हमारे पास इंडस्ट्रीज नहीं है कोई एक कोमी दुनिया में इस वकर जितने मौडर्न नेशन स्टेट्स हैं जो आगे बढ़े हैं इंडस्ट्लाइजेशन के बगए कोई एक मुल्क नहीं बढ़ी तो इस बजट में हमारे जो वीजन है एक तो यह है कि सोशल औरियंटेट बजट हम ने दिया है और दूसरा ह हमने इंडस्ट्लाइजेशन की तरफ जो है जिसमें कभी काम नहीं हुआ हम उस तरफ आगे बढ़ना शुरू हैं उसमें थीन मार्मल सिटीज दो स्पेशल एकनामिक जोन्स और बार्डर मार्कीट्स खवातिन के लिए बिजनिस अलाइदा से सेंटर्स जिसमें सिर्फ खव होनर होगी वो भी खातून होगी और मार्कीट में जो कस्टमर्स होंगे वो भी खवातिन होगे ये एक नया मॉडल हम पेश करने जा रहे हैं इसके लावा इतवार बाज़ार ये वो चीज़े हैं कि जहां पर एक्लामिक एक्टिविटीज बढ़ेगी तालिम के शोबे में म आप लोगों के जो मिस्तक्बिल है उसको हम प्रोटेक्ट कर सकें उसको प्रोजेक्ट कर सकें उसको प्रोमोट कर सकें और आखिर में खुशी के साथ अगेन के गुजारिश है कि अपनी जो तालीम है उसके आप तवज़ो दें और सोशल मीडिया का दोर है गूगल का दोर ह रिसर्च करें रिसर्च के बगएर जो रवायती तालीम है वो नाकाफी है हागे बढ़ें इंशालला बलुस्तान अकूमत आपके साथ हैं हम आपके साथ हैं और आखिर में मुन्तजमीन जिन्हों ने आज का ये इहतिमाम किया इस तक्रीब का उनका बारे दीगर मैं शुकर ग कैसे प्रोमोट करें उनको कैसे प्रोजेक्ट करें इस पे भी हम काम कर रहे हैं इंशालला जो सिवल सोसाइटी है उसका बड़ा रोल है और सिवल सोसाइटी एक वाइबरंट सुसाइटी पाकिस्तान में प्रोमोट हुई है बलुस्तान में भी इंशालला उसके सारा हमें न तुमां मेम्बर्स और देर स्टुर्ट्स जी रियस्तावी कुई मैं इतनी जादा तकारीब और तकारीब अटाइट गें को मिस्तरा की के मेरे ले ले कुई नहीं बार भी है ने के कि मुझे बहुत अच्छा सत है जब मैं ये कि हमारे डिफ्रेंट एंटि बॉच्छे इस तरह की ऑर्गनिजिशन्स में पर्ट्स भेख करते हैं क्योंकि हम अपनी कालेजेशन्स में तो ये फंक्शन्स करवाते रहते हैं गाहे बदाने और उन फंक्शन्स में बच्चे अपना टैलेंक शो करते हैं तो उसमें हमें की पता रगता है कि कहां कहां से टेरेट आगा है हम अपने इन प्रोग्राम्स में जब पाकिस्तान देटी हमाले से फंक्षन करवाते हैं तो उसमें डिस्ट्रिक लेवल से लेकर डिविजनल लेवल तक और दिविजनल लेवल से लेकर प्रोग्राम्स में है इसी ज़रा नया का प्रोग्राम्स में जो हमारा साल साल चलता रहता है वही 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 डिस्टिक लेवल से लेकर तुशने लेवल पर और प्रोमेशन लेवल पर जो बच्चे टॉम करते हैं वो अपने प्राइसे से लेते हैं यह तैनन हमारे इंगर जस्तान में काम नहीं है किसी की से में अंदाजा बता है कि हम किसी में से बच्चे पर सुएप करते हैं चाहे वो आपका ऐसे राइटिंग को इंग्लिश ओर्टो में चाहे वो आपकी इवेल कॉंपेटिशन को चाहे वो आपकी आर्ट की जो अबिलिटी है उसको सामने डाया जाए कि बच्चे पेंटिंग्स में बहुत पुसरण करने हैं और उसमें हम कैलियोग्राफिय भी करवाते हैं तो मैं आपको कहने बताना चाहरे हूं कि हमारे कॉर्णर, हमारे पुलिशिस्तान के कॉर्णर ला कॉर्णर में टैलेक्ट माज़ूत है सिर्फ उसको बाहर टाने की हमारी कोशिश होती है कि हम इस तना से उनको परसके तबात प्रविंशन लेवल पर लेकर आएं तके भूं भी बड़े शेहों को देखें उनका एक्सपोशर उनको भी बता लगे कि दुनिया कहां से कहां जा रही है मैंने बहुत से तका रहे हैं आपके सुना कि तानिम लास्मी है Everyone knows that तानिम है लास्मी हर भच्चे कहां कहां लेकि उसका आउपुट क्या है आप सिर्थ यह देखें कि हम उसके कितना अमल कर रहे हैं जो हम सीख रहे हैं क्या उसको हम अपनी अपनी अपनाते हैं हम उसका आउपुट क्या देखने हैं अगर आप उसको तालीम को देशत्रती से जोड़ते हैं तो यह बलत है तादिम हमें दैशत गर्दी में ही सखाती है तादिम हमें शौर देती है हमें आगे सोचने का मुस्तवित में अपने प्लैन बनाने की सोच देती है हमें अपने आपको आगे बढ़ाने की, अपने मुल्क को आगे बढ़ाने की सोच देती है तादिम कभी आपको गलत रास्ते के चलाता है अगर वो तादिम तादिम है तो इस तरह से बहुत से और्गनाइज़िशन होती है जो हारी रूट को गलत रास्ते कर दे जाती है तादिम का छासा देकर वोगों को गलत रास्ते कर दे जाती है यहां हो सकता है कि वो देशाब कर दिए बदा जाए लेकिन ने दभी इस चीज़ को इक सब्ट नहीं करता मेरा माइंड के तारी आप अगे वाला वाज़स महमाना निकरामी खुसुसर्थ मैडल रबाबा पहनी दुरानी साहिवाब आपास नहीं साहिए नहीं साहिए मौज़ पर नज़र आ रहे हैं अस्सलाम आलेकुम मैं बहुत जादा मुद्धीन होगी आपका मुखतसर सी बात करेंगी और टूद अपॉइंट बात करेंगी क्योंकि बहुत चारी ऐसे नहीं हो चुकी है जिसके बाद मेरे कुछ किंगे ती कुछ जाइश बहुत काम रह जाएगी मेरे जहन में एक अलसर टेनिटी कि जस तरीके से मैं एक मेल ओर्येंटेटी में आके काम करेंगी बुझे नहीं करेंगी ने करेंगी नियाकिन आपक साथ बात थे संके आपके दीकने मेरे आपकॉसरे बहुत बगद्ला है बहुत खुशी हो रही है यहाँ पे खमधीन को देखकर, आप सब को देखकर, बहुत अच्छे ची चकली की आपनी, दो में तूड़ी देर से आई, लेकिन आपकी बात है सुनी, अपना कॉलेज का, स्कूल का जमाना याद आगया, तो कि मैं भी बहुत डिबिर्स किया ती और बात में मशुरू हो गया है, कि जिदर डिदा आती होगे, कोई और जीत नी सकता, तो लोग लेकी कहते हैं, तो लोग लेकी कहते हैं, तो फर्स्ट प्राइज गया, आप सेकेंड थर्ट लिये करते हैं, बहुत मुशूर है, आप लोगों को यहाँ पे इस तरीके से देखकर देकर एक बात में के बुड़ी आपको, बातें सब कर रहे हैं, तकरीर करना आसान है, स्टेज प्यार करना मुश्किन है, लेकि जब कॉन्टेंस आजाता है, असान हो जाता है, लेकि प्राक्टिकली चीज़ों को सरी करना है हम दे और आप में करें, जो हो गया, उसके उपर अब जितना मर्जी हो ने उसको अड़्ू भी किया जा सेकता, future हमारे हाथ ने, हम youth हैं, Benjamin Franklin कहता है, youth is the trustee of prosperity, हम खुश्खाली के सामद हैं, हमने खुश्खाली ने करा हैं, वो वसीशा कहता है ना, अमल की सूखती रख ने, जरा इसा फून शामिल कर, मेरे हम दम वक्त बात हमें बनातर कुछ ने दिलता, हमने सिर्फ बाते ही बना दी, प्रैक्टिक ही अपने कोईटा को, अपने मयोचस्तान को, अपने पाकिस्तान को आगे लेकर चल आए, youth हमारे साथ खड़ी हो, youth पड़े, लिखे, आगे जाए, और कोशिश करें, कि जो बुसर गया, उस पे रो कोई तो आए, कोई तो रुचे के फूल शाथों से जड़ गए है, जिनेंगेंपा जिना, वो मर गए है, निगाहें फिर सिर्प तलाश्la की है, पूई चहादी, कोई सिपादी, सुनें जरीओों की ये तुहाइी, के फूल शाथों से छड़ गए है, जिन् openness प्रूल जिने वहीं पर लड़ना है कि फुर ठेहरा किसी का पर्मार पर्मार दफार का दानी मतरमार रुबाबा हमें दुरानी साहवा से यह तो तश्रीप लाएं मोंखान दोमिंट आपकी जगला है आप तश्रीप लाएं और जो फातिशीन है उनमें नामा तक्सी है पहली प्रोपिसिन अ पर आपसा हो मेहानी उर्दू के लिए जोड़ा अर्थ नुकान दें जियादार है एक लेक्जा कुमारा मिच्छा दें एक मेंगर कमारे की जाल है उनमेम्दन हो मेरी हम तब क्पेंड का इना क्ख़रा को मेंरी हो इतक है समे उनमेश Derघिमार मेरी जाब हम फसे लिए मेंग derechos से आफ़रा कि लेक्षाहूराओ कि जाए वेक्षाहदा है झाल